आज की इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं 10th class के स्टूडेंट्स के लिए उनके footprints without feet supplementary reader का ये पहला चैप्टर, जिसका नाम है a triumph of surgery. और आज हम लोग इस चैप्टर की हिंदी शॉर्ट समरी देखने वाले हैं, हिंदी कहानी देखने वाले हैं। इस कहानी में क्या है ये सारा कुछ हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। और आपको एक चीज़ और बता दूं, हिंदी समरी जानने से पहले ये क्यों ज़रूरी है इसलिए भी मैं आपको बता दूं, क्योंकि इसके जो शॉर्ट टाइप के जो क्वेश्चंस होते हैं या फिर इवन लॉन्ग टाइप के जो क्वेश्चन आंसर होते हैं उनको समझने के लिए हमको इसकी हिंदी समरी, हिंदी स्टोरी आनी बहुत ज़रूरी है, तभी हम इसमें अच्छा कर पाएंगे। या फिर अब हम लोग बात करें इसके MCQ types के क्वेश्चंस या फिर इसके ट्रू फॉल्स टाइप के क्वेश्चंस, वो तभी हमें समझ में आएंगे, तो इसलिए ये बहुत ज़रूरी है। और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही साथ बेल आइकन भी दबा दें ताकि आपको आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन भी मिलता रहे। तो आइए हम लोग शुरुआत करते हैं। तो शुरुआत करने से पहले मैं आपको बता दूं कि इस कहानी के जो राइटर हैं वो मिस्टर जेम्स हेरिट हैं। ये जेम्स हेरिट के द्वारा ही ये कहानी लिखी गई है और वही इसको बताते हैं, वही इसमें नरेट करते हैं। तो कहानी की जो शुरुआत होती है उसमें क्या होता है, एक इसमें दो तीन मेन करेक्टर हैं। एक हमारा सबसे जो मेन इसका जो करेक्टर है, महत्वपूर्ण करेक्टर है, वो है ट्रिकी। ट्रिकी कोई लड़का नहीं है, ट्रिकी क्या है, एक कुत्ता है। और एक हैं इसकी मालिक हैं जो मिस्ट्रेस हैं, मतलब जो इसकी मालिक कौन है वो मिस्टर पंफरे हैं। और एक डॉक्टर जेम्स हैरिट, ये जो हैं इसके क्या हैं, राइटर हैं। तो कुल मिला के ये तीन ही पात्र जो इसमें हैं और बाकी और स्टाफ के लोग हैं। तो इस कहानी की जो शुरुआत में क्या है कि मिस्टर पंफरे जो होती हैं वो अपने कुत्ते जो उनका कुत्ता है ट्रिकी, उससे बहुत ज़्यादा प्रेम करती हैं, उसकी बहुत ज़्यादा देखभाल करती हैं, क्योंकि उनके जो फैमिली है या जो उनका घर है उसमें कोई भी और कोई बच्चा नहीं है, तो उसी से, क्योंकि वो उनको जानवरों से, एनिमल से बहुत ज़्यादा लगाव है, तो इसी वजह से वो ट्रिकी से बहुत ज़्यादा प्यार और उसकी बहुत ज़्यादा देखभाल करती हैं। उसको बहुत ज़्यादा वो क्या काम करती हैं, खिलाती हैं, उसको केक खिलाती हैं, वो उसको चॉकलेट खिलाती हैं, यहाँ तक कि उसको ब्रांडी भी पिलाती हैं और भी बहुत बहुत अच्छी चीज़ें उसको जो है वो खिलाती रहती हैं। इसकी वजह से क्या होता है, वो बहुत ज़्यादा मोटा हो रहा है, मतलब बहुत ज़्यादा क्या हो रहा है, मोटा हो रहा है और आलसी होता चला जाता है। तो उनके एक डॉक्टर हैं जिनका नाम है जेम्स हैरिट, वो क्या काम करते हैं, जो इस कहानी को जो है नरेट कर रहे हैं, बता रहे हैं। तो वो बताते हैं कि वो उन्होंने एक बार उसको उन्होंने बताया था कि इस जो कुत्ता आपका ट्रिकी है इसका जो खान पान है उसको थोड़ा सा कम कर दीजिएगा। लेकिन जो मिस्टर पंफरे हैं उन्हें इतना प्रेम है कि अगर मैं अपने इस कुत्ते ट्रिकी का अगर मैं खान पान कम कर दूँगी, जो इसका भोजन मैं कम कर दूँगी, तो कहीं ये मतलब थक नहीं जाए, बोधा नहीं हो जाए, कमज़ोर ना हो जाए, तो इस वजह से वो उसको उसकी जो डाइट है उसको बिल्कुल भी कम नहीं करती हैं। तो होता क्या है कि वो ज़्यादा खाते खाते क्या हो जाता है, बहुत ज़्यादा मतलब आलसी हो गया है, इधर उधर घूमता भी नहीं, उस पर चल भी नहीं मिलता है।
तो बहुत ज़्यादा मतलब एक ही जगह बहुत ज़्यादा रेशमी बिस्तर पर तो वो सोता है, इतना मतलब जो लग्जरी ज़िंदगी है उस कुत्ते की। तो ये सब जो है क्या है, एक बड़े रिच फैमिली का, बड़े लोगों के ये शौक़ होते हैं कुत्ते पालने का, तो सारी चीज़ें उसके लिए मुहैया हैं। तो अब क्या होता है कि वो एक दिन क्या होता है कि उसका खाना पीना जो है वो रोक देता है, बिल्कुल वो भी कुछ खाता नहीं है, ना डोलता है, ना यहाँ तक कि वो चल भी नहीं पाता है। तो बहुत ज़्यादा मतलब जो उसकी एक तरीके से स्वास्थ्य जो उसका ख़राब हो जाता है। वो क्या होता है कि फिर जो है वो मतलब डॉक्टर को बुलाती हैं, जो जेम्स हैरिट जो डॉक्टर हैं उनको बुलाती हैं। फिर डॉक्टर आके उस कुत्ते को देखते हैं तो वो कहते हैं कि मैं जानता हूँ कि इसका इलाज क्या है और मैं इसके इलाज मतलब करूँगा, मैं इसको सही कर दूँगा। ये सारी चीज़ें वो उसमें बताते हैं। फिर इसमें क्या होता है कि वो बोलते हैं उससे कि इसकी जो तबीयत है वो बहुत ज़्यादा सीरियस है और इसका हमें क्या करना पड़ेगा, इसकी सर्जरी करनी पड़ेगी। क्या करनी पड़ेगी, ये triumph of surgery, मतलब एक सर्जरी की जो जीत है, विक्ट्री है, तो ये इसी चैप्टर का जो टाइटल है, तो सर्जरी करनी पड़ेगी। ये बात सुनकर के जो मिस्टर पंपरे जो होती हैं वो बहुत ज़्यादा मतलब जो है एक तरीके से बेहोश टाइप से हो जाती हैं, मूर्छित हो जाती हैं, या उन्हें काफ़ी धक्का टाइप से लगता है। फिर क्या होता है कि जब उसको ले जाने की तैयारी होती है तो उसके लिए रेशमी, उसके बिस्तर वगैरह सारी चीज़ें वो जो है गाड़ी में रखते हैं। तो उसके जो मिस्टर पंपरे हैं, पंपरे के साथ साथ जो उनके स्टाफ मेंबर्स हैं वो सारे के सारे रोना शुरू कर देते हैं। अब वो चला जाता है वहाँ पे। जाने के बाद में क्या होती है, मिस्टर पंपरे अब जाते हैं, वो डॉक्टर हैरिट जो जब उसका इलाज करते हैं तो उसे 2 दिन तक तो कोई खाना पीना देते नहीं है, 2 दिन तक उसे नहीं देते, सिर्फ और सिर्फ उसे पानी वगैरह देते हैं और खाने के लिए कुछ भी नहीं देते हैं। तो इससे क्या होता है कि उसका जो 2 दिन के बाद क्या होता है कि उसके लिए जो है वो छोड़ते हैं। तो वहाँ पे और बहुत सारे कुत्तों का जो इलाज चल रहा होता है, तो वो जो कटोरे वगैरह होते हैं जिसमें वो उनको खिलाया पिलाया जाता है, तो जब 2 दिन तक उससे ट्रिकी को कुछ खाना पीने को नहीं मिलता उस कुत्ते को, तो वो उनको भी जो है चाटता फिरता है। उसके बाद क्या होता है कि इधर जो मिस्टर पंफरे हैं वो उसके लिए बहुत सारे मतलब केक, चॉकलेट वगैरह भेजती हैं और यहाँ तक इवन ब्रांडी भी भेजती हैं। ब्रांडी एक तरीके की शराब होती है जो पीते हैं, उनको अच्छे से जानकारी होगी कौन सी ब्रांडी होती है, तो वो तक यहाँ तक उसको पीने के लिए भेजी जाती है। तो जो मिस्टर जेम्स हैरिट के जो उसमें जो उनके कंपाउंडर कह लीजिएगा आप, या जो भी उसमें जो स्टाफ होते हैं वो उसको खाते हैं और 15 दिन तक उनका चलता रहता है। तो उनको भी होता है यार ये ऐसा कुत्ता आएगा, ये तो बहुत अच्छा रहा कि हमारे खाने की व्यवस्था बहुत अच्छे से मतलब जो है इसमें क्या हो रही है, चल रही है। तो उनको भी इस बात का बड़ा खेद होता है कि यार कुत्ता चला जाएगा। कुत्ता का जो स्वास्थ्य है, जो ट्रिकी का स्वास्थ्य है वो अब अच्छा हो गया है। उधर जो है मिस्टर जो पंफरे क्या करती हैं वो अब उसका वेट कर रही हैं कि हॉस्पिटल से कब उनके लिए कॉल आए या कोई खबर मिले वहाँ से कि कुत्ते की तबीयत कैसी है। लेकिन जब कुत्ता स्वस्थ हो जाता है, ठीक हो जाता है, तो मिस्टर जो जेम्स हैरिट हैं वो मतलब उसे पुकारते हैं, बुलाते हैं उनके लिए, उनको ये सूचना देते हैं कि कुत्ता सही हो गया। अब मिस्टर हैम हैरिट बहुत खुशी खुशी जो हॉस्पिटल में आती हैं और आने के बाद में क्या होता है कि जो उनके घर पे बना हुआ हॉस्पिटल होता है उसमें आती हैं। आने के बाद कुत्ता जो होता है वो उनकी जो जेम्स हैरिट होते हैं डॉक्टर, जो वेटरिनरी सर्जन है, मतलब क्या है कि वो जो है पशुओं का जो इलाज करते हैं उनके लिए बोला जाता है, जो जानवरों का इलाज करते हैं, वेटरिनरी सर्जन है वो। तो वो जो है उनकी गोद में बैठा होता है। कुत्ता जैसे ही जो है उनको देखता है मिस्टर पंफरे को, तो उनकी गोदी में से वो उछल कर वहाँ पे मतलब जो है वो पहुंच जाता है। कुत्ता एकदम फिट है, पहले से बिल्कुल एक्टिव हो गया है। अच्छा, वो इलाज में क्या क्या काम करते हैं कि उसको जो खाना 2 दिन तो खाना वाना नहीं देते हैं, और उसके बाद में क्या काम करते हैं वो कि उसे एक्सरसाइज कराते हैं बहुत सारी। तो इस तरीके से वो काफ़ी बहुत ज़्यादा एक्टिव हो जाता है और उसे 2 दिन तक तो वो खाना नहीं देते हैं और फिर उसके बाद उसको बहुत हल्का फुल्का खाना सब वो देते हैं। तो इसकी वजह से वो बिल्कुल स्वस्थ हो जाता है। अब वो उनको चल पाता है। तो इससे उनका जो है उनकी गोद में जो है उछल के जो है कूद जाता है। क्या हो जाता है, उनकी गोद में जो है मिस्टर जेम्स हेरिट की गोद में से पंफरे की गोद में वो कूद जाता है और उनके गालों को चाटता है, उनके चेहरे को चाटता है, जैसे कुत्तों की नॉर्मली आदत होती है, ठीक वैसे ही वो भी मतलब वहाँ पे करता है। तो इस तरीके से जो मिस्टर पंफरे हैं वो जेम्स हेरिट का जो है मतलब शुक्रिया अदा करती हैं और उनको जो है क्या काम करती हैं, उनका धन्यवाद देती हैं कि किस तरीके से उन्होंने ये बताया। तो इस कहानी में ये है कि हमें जो है क्या है कि अपने हमें उतना ही खाना चाहिए, हमें एक्सरसाइज करनी चाहिए, ये सभी है। और बड़ी बड़ी फैमिली में इसी तरीके से हमारा क्या होता है कि बड़ी बड़ी फैमिलियों के जो बच्चे होते हैं बहुत ज़्यादा इस तरीके की हरकतें उनके साथ की जाती हैं, लाड़ प्यार में क्या करते हैं कि वो बिगड़ जाते हैं, उनका स्वास्थ्य ख़राब हो जाता है। तो ये सब इस कहानी में बताया गया है। तो डियर स्टूडेंट्स, आपको ये वीडियो कैसा लगा, उम्मीद करता हूँ कि बहुत अच्छे से आपको ये कहानी समझ में आ गई होगी। अब हम आपको बता दें कि इसमें हम आने वाली जो वीडियो हमारी रहेंगी, पहले शॉर्ट क्वेश्चंस आएंगे, उसके बाद इसके लॉन्ग टाइप के जो क्वेश्चंस आएंगे, फिर उसके बाद इसके MCQ type के ट्रू फॉल्स वगैरह और कंप्लीट the जो मतलब मीनिंग होती है वो सारी की सारी इसमें हम लोग कवर कराएंगे। तो बहुत सारी चीज़ें जो है आने वाली वीडियो में आएंगी। तो डियर स्टूडेंट्स, आपको हमारी वीडियो कैसी लग रही है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा ताकि मुझे मोटिवेशन मिले। साथ ही साथ आप कमेंट ज़रूर कर दिया करें और आपकी जो क्वेरीज है वो कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा, मैं आपकी बिल्कुल बहुत अच्छे से करेंगे। हमने ग्रामर की क्लास भी अब स्टार्ट कर दी है, तो आप अच्छे से ग्रामर, इंग्लिश ग्रामर को देख सकते हैं। यूपी बोर्ड के चाहे वो इंटरमीडिएट के स्टूडेंट्स हों, चाहे वो यूपी मतलब जो है 10th class के स्टूडेंट्स, सभी के लिए बहुत अच्छे से। और आप हमारा एक व्हाट्सअप ग्रुप है, आप उसमें जुड़ जाइएगा, तो वहाँ भी आपको जो है सारे नोट्स PDFs में सारे अवेलेबल हो जाएंगे, बिल्कुल फ्री ऑफ कोर्स है। बहुत अच्छे से आपकी यूपी बोर्ड की एग्ज़ाम की तैयारी कराई जाएगी। तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा अगर नए हैं तो। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं एक और नई वीडियो में, तब तक।